हेलो गाइस नीफ भुलोग में आप लोगा सवागत है बहुत दिन से वीडियो नहीं बन रही थी आज पैनली मैं वीडियो बनाना इसकाट किया हूँ और कुछ इस्यू की कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था और चलिए आज लिए परति दिन रोज वीडियो आएगा हुआज सेहीं हम लोग के बंधिया में पानी भी हो रहा है आप लोग देख सकता हैं काईस और बहुत सुनारा मौसम है अभ देख सकते हैं और इक हम देख सकते हैं बारिस हो बड़े हुए हैं और आज की डेट में यह स्कूल हाई स्कूल हो गया है और नौज बढ़ गया है और देख सकते हैं लड़का मुर्मजट अपना खेला कबड़ी देख सकते हैं अब लोग चलते हैं आंगे कवर भलोग के अम लोग गाउं का नदी कैसा है चली दखाते हैं गाउं के अंदर ही हम लोग है इस इलाका में बारिस नहीं हुआ है और उस इलाका में जो गाउं के अंदर है उस इलाका में बारिस हुआ इस इलाका में बारिस नहीं हुआ है देख सकते हैं अब लोग और गाउं का नजार हम लोग का है और आगे हैं देख सकते हैं सामने से और आपको अवगाउन का रीवर देखाने वाले हैं चलिए आपको देखाते हैं इस समय कम पानी हुआ था थोड़ा-थोड़ा और पानी आकर रुख गया और इसे ही लग रहा है इस बार आकाल पड़ेगा क्या होगा देख सकते किसान के बहुत समस्या ही समस्या है चलिए आप लोको नदी में एंट्री कराते हैं आईए यह मेरा दोस्त है चोटा सा जुनियर है देख सकते हैं क्या बोलना चाहते हैं कुछ बोलना चाहते हैं तो बोलो और आज से वीडियो रोज आएगी कंटनीव आएगी कुछ-कुछ वीडियो में बनाए जाएगा और कुछ इसू के वज़ा से मैं वीडियो नहीं बना पारा था और आज से मैं वीडियो दो मिनिट का तीन मिनिट का रोड डालूंगा और अच्छा अच्छा कॉंटेन लाऊंगा आपके लिए चलिए आगे हम नद्दी में हम लोग परवेस खर लिए हैं हम लोग के यहीं नद्दी है देख सकते हैं अभी सुखा पड़ा हुआ है यह नद्दी है पुझा यह ने रहा नद्दी है अप लोग देख सकते हैं पुड़ा दम सुखा हुआ है और देख से उपर का सीन देख सकते हैं आप लोग देख सकते हैं गाइस एरिया हर्यारी ही हर्यारी है आप लोग देख सकते हैं सीन मस्त है अमलोग गाउं अभी अभी फिलाल में शुकी हुई है